वाहे गुरुजी की फते गरवाणी कथा चैनल वेचे तोहाँ डसावदा बहुत सवागत है आज ऐसी दहानू अजेही चमतकारी जानगारी दिनवाली हां जिसनू सुनके अपने जीवन वेचे हंडा के तोहाँ जीवन वेच अनोखा ही बदलाव देखनू मिलेगा आव तेयल देयां एक अजेहा चमतकारी तेयल जिस तेल देनाल तोहाँ डेळी जीवन वेच बहुत चमतकारी लाव हो जावेगा जी हा जिस और अगर कोई ते आनसादना और सिम्रन करदा है ते उस ती सुर्तियां त्यां गहराईयां तक पहुंचन वेच ए जानकारी बहुती लावदाई के सावत होवेगी तो हड जीवन वेच पर जाएगा उत्षा योंकि ये परजोग लाएगा फुर्ति ताजगी अते अनेका सारे फायदे जोदों तुसी ये परजोग करोगे और त्यानसादना जा सिम्रन करोगे इस परजोग दे करदेयां अगर तुसी ब्रह्म चारेदा पालन अते अलाग ही अनांद तहाननों मिलेगा जो आज तक तुसी कदेवे अनपव ना कीता होवेगा क्योंकि तुसी अज मैसूस करन वाले हो पाणी पीन नाला भी असान है ब्रम चर्या सबतों पहला ऐसी नाभी दे जातु नीदे सेंटिफिक फेक्ट नू जानागे अते इस देना की की अनपव हुन वाले हान ओता हन दसांगे एक वार साननू हजूर सहे वेचक सादू मिले सान जनन महिस्वाल कीता सी के स्रीर बेच हमेशा अनांद बणया रवे ताकत बणी रवे और सिमरन करदे समय ना पूख लगे ना प्यास लगे और दमाग हमेशा ही प्रमात्मा दे तेल दियां तू नीदे प्रमात्य नहीं नहीं होवेगी और हमेशा श्रीर बेच जोश एक ताकत बणी रवेगी उना ने सानु दस्या के तेन बुंदा नारियल दे तेल दियां तू नीदे वे ते लगाओ ते फिर देखो इस दा चमतकार साथ संगत जी इस गालदा प्रजोग करके ता ऐसी देख ही लिया पर इस तो अलावा एक डाक्टर ने जदो सानु इस दे वेनिफिट दसे ता साधियां अक्खा ही खुलियां रह गई तो नीदे नार्डवे वेच जदो बच्चा पैदा हुनदा आयते उसी तो नीदा ना हुन जा काड़े हुन उतने सिट दःये ता ओक कीडियां काड़े आपना रास्ता और शट के चल जान दिया हान ते तोन तुसी इस गलतों ही अंदाजा लगा सकते हो के साढ़े पेट बेच जैहा नाभी जैत तुनी बेच बेक्टीरिया है जिसनु एनी शक्ति छाली मात्रा दे बेच रब ने पैदा कीता होया है और ऐसी इस तो अनजान हा इस दे होर भी अन सप्पलाई कारणवाडी जो नाड है उसक चुकी है इस नहीं तुसी कदी भी देख नहीं पाओगे सब तो इंट्रेस्टिंग गल एह है कि ओ नाड नाभी तो ही एक खाता काउदी है नंबर टू जो एक इस तरी गर्बतार्ण कर दी है उस समय सब तो पहला बच्चे दी न अब भी तो बाद सारा स्रीर बनदा है जिस तो बच्चा सावी लेंदा है जिस तो ही बच्चे दे स्रीर बेच माद स्रीर तो खून पहुंचदा है जिस तो ही बच्चे दे स्रीर दी सारी पर किरिया नौ मुह ने तक पीट मेंच जाल दी है तीसना फैक्ट जदों कोई ब् व्यक्ति दी नाबी हिमेशा गरम निंदी है, जिस दोई थाबत हुनदा है कि नाबी बेच बडमॉल्दा जीवन हुनदा है. चौत्हा फैक्ट, साड़े स्रीर बेच 25,000 नाडियां हान। नाबी ते एक गट हुनदी है, नाबी ते एक गट हुनदी है, जिस दे पिछे महत्रह यार नाडियां आके मिल दिया हान और ये नाडियां पूरे स्रीर बेचे नाबी तो ही हो के जा दिया हान अगर स्रीर दे नाडियां दे लंबाई दी गल करिये ये नाडियां इन्या जदा लंबीया हान के इना नाड़ा दे नाल पूरी तार्तीदा दो बरी चक्कर लगाया जा सकता है इन्ने जदा लंबाई है इना नाडियां थी अगर ऐसे नभी पेज तेल लगाँदे हां ते रुखियां सुखियां अखां काट देखन वड़ियां अखां कमजोर रखां अखां ते डार्क सरकल इस सब ठीक हो जांदे ह पेट दा अगरी तत्तव जो कमजोर होंदा है वो भी सही हो जानता है इस तरह अलाग अलाग तेल हां इस देन आड जो ते आनसादना कर दी हां उना दी जीवन वेच भी गहराई होंदी है अजे है तेल तन भी दे लगा के सूर्ती कैमरें दी है फटियां अडियां जोडा दर्द श्रीर दा थर थर कंबना आल सा ओना रुखी तवचा आदी कई भुवारियां ठीक होंदी हां तीस दा लगातार परजोग कर दे नाड तीसरी आख जो अग्या चकर है ओदे पर खेच पैने शुरू हो जान दी है ते सूर्ती जोडन लग जान दी है आउ जान दे हां किमें करना है नाभी बेच तेल दा परजोग अधी केड़े केड़े तेल दे परजोग कि की वर्दान दिंदे हन शरीर नूँ पहला तेल even नार याल दा तेल किसे ड्रॉपर दे नार दो तेन बून्दा रात नू सौन za पहलना नभी बेच लगाओ अते नभी दे डेढ जेहा लगातार दो तेनमी हिनिता करना है और जेहा करन दे नाल अक्खान दा सुक्कापन, सकेन दा सुक्कापन, कमजोर वाल, काट निगा, आधी तरादियां प्रावबलमा ठीक हुन दिया हान, अक्खान दे काले केरे तबहचा आते सिर दे बाल, शाइन करन लग पेंदे हान रातनों जेतो नाभी तेल तू नियोते लगोना है और इस दे तू नियोते लगोन दे नाल ही थोड़ा जा तेल लेके दोना अक्खान दे गब्बे तीजी आखते भी रगड़ना है, कोई एक दो डेड़ मेंट ता के इस दी मसाज अक्खान दे गब्बे तीजी आखते करन है इस तरह लगातार तेन मीन दा कारण दो वाद तहानू एक अनुखा ही अनपव होएगा कि ता हडी तीसरे आख दे उते कोई ग्रैपिटेशनल खिच जी पह रही है इसे तरह अगर तुसी कोड़ा तेल अर्थात सरुदा तेल नाभी ते नातर सौन दो पहला तेन बुन्दा लगाँदे हो ते डेड़ इंचे तक इस दे पेट उपर मार्च कर दे हो ता स्रीर दा कमबना जुआइंट पेंड सुक्की सक और अन्यक सारी बमारियां इसना ठीक होनी हैं इस दे नाड ही आओ जान दे हां के तुन्यों से तेल लगाँड दे नाड शरीर तक की हुंदा है साधी नाभी यह पता लगाँड बेच समर्थ है के केड़ी नास शरीर दी बलोकज है स्रीर विच जो बहत तरह जार नाडिया बेच केड़ी शरीरे नाड मोंचन दी ताँ कि उसकी खुशकी खत्म हो जानी है ते ओ नाड जो खुशक हो के बंद हो ईउदी है बलॉग हो ईउदी है तो दोबादा ठीक हो के चेलन लग जानी है तुस्य अबी देखे हो गा कि जदो बच्चेया दे पेट भी दर्द होनी है उस समय तेल दे नाड, हिंग मडाकी जा पानी वेचे हिंग मडाकी पेट दे तेल लगाई जान दी है बच्चे दे तब बच्चा बेलकुल ठीक हो जानता है दूसरे शब्दा पे जैसे कहिए ता नाभी एक सरीर दा बहुत ही महतम पूरण आग है इस दा सही तरीके दा इस्तमाल करके तुझी हार एक बमारी तो ठीक हो सकते हो इता था कि जो ब्यक्ति मेल अते फी मेल दी प्रॉलम है ओ भी ठीक हो सकती है अपने स्रीर दा नाश कर लिया है उस दा भी नाभी बिज तेल पौण दे नाड तुबारा तो बनतर सही हो जान्दी है स्रीर दी प्रक्रिया सही हो जान्दी है इस तो लावा जो ते आनसाधना कर दे हान अगरो रोज ही एक मेंट जो तो नीज तेल लगाँ दे हान उस समय ओही ओईल मत ते दोना अखाने गब्बे लगा के एक मेंटली रगडन और इस तरह जे एकमी ही नाभी कीता जावे तो तहानू अनुखाई चमत का देखाणू मिलेगा लगादार तुसी ए चीज नू आपनी जिन्दकी देहंडा के देखो ते फिर सानू कमेंट करेओ और दस्यों के कोई अनपब होया है चाड़ा ए मनना है के अजिहा अनपब जरूर हो वेगा क्योंकि सानू अजिहा अनपब हो चुका है इस दे नाड़ ही ए भी गल्दास देने हां के सिरी बेच कोई भी नाड़ सुकी है जा किसे नू अक्खान दी कोजो रही है किसे नू देखदा नही है तर नाबी बेच तेल गाउंट नाड़ अक्खान दी रोशनी भी बाद जान दी है आजक दा स्वाल ऐ है कि सिरी बेच जेह यां ते नाड़ आड़ हिकिडिया आञा जो साडीत्या आसा दना आते सिम्रन कारन भी साड़ी सारीता कर दी है आँ वह गुरुजी के खाल साव वह गुरुजी की फते इस जान कोई जी मैंस परफु स्कान स्तरा आती है